इंपॉर्टेंट है। देखो रेशो का जो है मेरे हिसाब से अब पूरे क्वेश्चन तो कम ही पूछे जाएं, एमसीक्यू का स्कोप आने की वजह से ये बढ़ गया रेशो का पॉइंट आने का, उसमें reason based भी आएगा क्वेश्चन, इंप्रूव आपका not improve, not change, none of these, इस तरीके से आ सकता है। और जो हम कॉन्सेप्ट एक बार जो reason based क्वेश्चन होता है उसका अगर एक कॉन्सेप्ट हम समझ जाएं तो कोई भी रेशो हो, चाहे आपका करंट रेशो हो, क्विक रेशो हो, डेट इक्विटी रेशो हो, आपका सॉल्वेंसी रेशो हो या आपका टर्नओवर रेशो, कोई भी X Y Z any ratio, आप उसके ऊपर इसको इजीली अप्लाई कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो मैं सबसे पहले बोलूंगा कि इसको आपको समझना होगा कि reason का मतलब क्या है, और यहाँ पे reason आपके तीन ही हो सकते हैं, या तो इंक्रीज या डिक्रीज या नो चेंज। हम एक बार प्रूव करके देखेंगे, उसके बाद हम डिसीजन लेंगे क्या पॉइंट कब अप्लाई करना है। आपको एग्जामिनर क्या करेगा, जैसे सपोज करो कि आपको एग्जामिनर ने करंट रेशो दे दिया, करंट रेशो दे दिया आपको एग्जामिनर ने, सपोज करो ये दे देता है आपको टू बाई वन। एक तो इस फॉर्म में हो सकता है, तीन तरीके से हो सकता है। एक हो सकता है आपका वन बाय वन, यानी इसको और मैं सिंपल बोलूं तो टू इज टू वन, और इसको सिंपल बोलूं तो वन इज टू वन, या तो आपका हो सकता है थ्री बाय फोर सपोज करो, या फिर मैं रख देता हूं यहाँ पे वन बाय टू, जिसको हम बोल सकते हैं वन इज टू टू। ये तीन ही टाइप दे सकता है, इससे ऊपर कोई भी टाइप आपका एग्जामिनर का नहीं है, तीन ही है। अब रेशो इंप्रूव का मतलब होता है, जैसे अगर मैं आपसे पूछूं 100 डिवाइडेड बाय 50 और मैं आपसे पूछूं 100 डिवाइडेड बाय 10, कौन सा डिजिट ज्यादा बड़ा है? मैं ए और बी की बात कर रहा हूं। बी, यहां पे रिजल्ट आएगा 10, यहां पे रिजल्ट आएगा 2, तो आपका ऑब्वियस है कि आपका 2 बड़ा है। यानी डिवाइड में जितना भी ज्यादा रहने वाला है उससे आपके रेशो पे क्या फर्क पड़ रहा है बताओ, कम हो रहा है। तो एक तो यहां से ये लॉजिक हमें सोच के चलना पड़ेगा आगे, यानी जितना हम डिवाइड करते हैं डिनोमिनेटर में उससे क्या होता है हमारा रेशो क्या, यानी उसका जो पॉइंट्स है वो क्या आता है कम। अगर मैं आपसे पूछूं 100 डिवाइडेड बाय 75 तो ये वाला और कम हो जाएगा। अगर मैं 10 की जगह पे 5 करूं तो ये ज्यादा हो जाएगा। समझ में आया? यानी जितना ज्यादा नीचे हम डिवाइड करेंगे उतना हमारा रेशो पे क्या फर्क पड़ेगा, रेशो उतना हमारा कम होता जाएगा। ठीक है, तो मैं एक सिंपल सा लॉजिक लूं, कई बार आपका मान लो आपका रेशो है, मैं यहाँ पे सिंपल एक कॉमन पॉइंट ले रहा हूं, कई बार रेशो है आपका 100 डिवाइडेड बाय, जैसे मैंने बोला 2, तो आपने बोला 100 डिवाइडेड बाय 10, आपने रिजल्ट दिया 10, और एक मैंने बोला था अभी 100 डिवाइडेड बाय 50, आपने रिजल्ट दिया 2, आपने बोला सर इसके अंदर ज्यादा डिक्रीज होगा, इसमें कम डिक्रीज होगा। डिक्रीज तो दोनों में ही होना है, लेकिन किसी में ज्यादा और किसी में कम होगा। <coughs> अब ये कब हमें अप्लाई करना है, कब हमें मान लो नीचे ही प्लस हो रहा हो और नीचे ही माइनस हो रहा हो, नीचे ही प्लस और नीचे ही माइनस, ऊपर से कोई मतलब ही नहीं है, तो इसमें नो चेंज होगा, ठीक है। अगर ऊपर ही प्लस हो रहा है और ऊपर ही माइनस हो रहा हो तब भी नो चेंज होगा। चेंज कब होगा, हमारा नीचे ऊपर दोनों हो रहा हो या कहीं एक जगह हो रहा हो, ठीक है ना। यानी अगर मैंने बोला आपको नो चेंज का रिजल्ट कब आएगा, जैसे आपका कोई भी रेशियो है, मान लेते हैं फाइव डिवाइडेड बाई टू है, तो रीजन नंबर वन आपका यहीं पे प्लस और यहीं माइनस, तो नो चेंज के फैक्टर में जाएगा वो। ऐसा क्या क्या हो सकता है, आपका cash purchase goods, current ratio की मैं बात करता हूं, कैश परचेज गुड्स, बैंक कम हो जाएगा, स्टॉक बढ़ जाएगा, तो बैंक कम होगा तो क्या होगा, माइनस, और स्टॉक बढ़ जाएगा तो प्लस, ऊपर क्रेडिटर से तो कोई लेना देना ही नहीं है, तो इस पे नो चेंज रहेगा। क्योंकि अब भी मान लो मैंने सौ रुपए का सामान खरीदा तो सौ रुपए यहां से माइनस होगा, सौ रुपए यहां प्लस होगा, अल्टीमेटली कितना बचेगा, पांच ही तो बचेगा हमारा। सेकेंड रीजन आपका क्या हो सकता है, सेकेंड रीजन हो सकता है आपका, जैसे कि आपका फाइव बाई टू है तो यहीं पे प्लस और यहीं माइनस। एक एग्जांपल बताओ सर, आपका क्रेडिटर को कन्वर्ट कर दिया बिल्स पेबल में, तो क्रेडिटर माइनस हो जाएगा और बिल्स पेबल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो नो चेंज का रीजन क्या है, सेम जगह पे माइनस और सेम जगह पे प्लस। पहले एक तो ये पॉइंट नो चेंज का पहले कॉन्सेप्ट आपको है, कोई भी रेशो, मैं सिर्फ करंट रेशो की नहीं बात कर रहा आपसे, कोई भी रेशो यही फर्क पड़ेगा। मैं एक एक दो दो एग्जाम्पल भी दे देता हूं। जैसे इसमें मैंने बोला आपने कैश में परचेज किया तो नो चेंज होगा। दूसरा बीपी को आपने किस में कन्वर्ट कर दिया, क्रेडिटर में, तो नो चेंज होगा। इसी तरीके से एसेट्स की मैं बात करूं <coughs> तो आपने क्या करा, cash deposit into bank, cash कम हो गया और बैंक नो चेंज में आएगा, क्योंकि ऊपर साइड ही हमारा दोनों इंपैक्ट पड़ रहा है, यही हो रहा है ना। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, एडवांस, एडवांस रिसीव फ्रॉम आपका, आ, या मैं बोल सकता हूं एडवांस पेमेंट में तो दोनों साइड आ जाएगा। क्रेडिटर के एक दो और एग्जांपल होंगे, मैं अभी बता दूंगा आपको। सबसे पहले इसका क्या पता चला आपको, इसमें क्या होगा रेशो, नो चेंज, और इसमें भी क्या होगा रेशो, नो चेंज। बुक के अंदर क्वेश्चन देखेंगे उससे हमें क्लियर होता जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं इंक्रीज का। नंबर वन, मैं वही रेशो ले रहा हूं टू बाय वन, ठीक है। वैसे तीन टाइप से, मैं पहले टू बाई वन का एग्जांपल लेके चलता हूं। और इसमें तो मैंने बता दिया, इसमें तो कोई भी रहेगा सेम इंपैक्ट पड़ना है। टू बाई वन का, टू बाई वन में ज्यादा कहां है बताओ, अपर साइड में ज्यादा है। अब इसके अंदर हो सकता है case number one, case number one आपको यहां पे ही प्लस हो रहा हो, सिर्फ नीचे कोई इंपैक्ट ना आ रहा हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो अगर यहीं पे प्लस हो रहा हो तो सबसे ज्यादा जहां पे होगा, ज्यादा कहां पे हमारा ऊपर, तो इंप्रूवमेंट ऊपर ज्यादा आएगा। ऊपर अगर प्लस करेंगे तो हमारा रेशियो बढ़ेगा। जैसे मैं बोलूं 100 डिवाइडेड बाई 50 और मैं बोलूं 150 डिवाइडेड बाई 50, तो आप बोलोगे सर इसका तो ज्यादा आएगा। तो ऐसे केस में क्या होगा, सिर्फ ऊपर ही प्लस हो रहा हो तो इंक्रीज होगा। समझ में आया ये? दूसरा एग्जांपल देखो, एग्जाम्पल बताओ सर, ऊपर ही प्लस हो ऐसा, फिक्स एसेट सोल्ड कर दिया, तो फिक्स एसेट्स बेचा तो हमारे करंट एसेट्स पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा, बाकी कैश आ गया और यहाँ पे हमारा जुड़ जाएगा, ठीक है। और एग्जाम्पल बताओ हमारा, और एग्जाम्पल हो सकता है फिक्स एसेट्स के बाद हमने क्या करा, इक्विटी शेयर से पैसे रिसीव करें, तो लाइबिलिटी पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पैसा आएगा कहाँ आएगा, बैंक में, और अपर साइड में फर्क आएगा। दूसरा ये हो सकता है, जैसे मैंने बोला टू बाय वन, मैं इंक्रीज के पॉइंट्स बता रहा हूं, डिक्रीज पे तो अभी मैं गया ही नहीं। टू बाय वन, तो ऐसा प्रोबेबिलिटी होता है, हो सकता है कि यहां पे प्लस हो जाए और नीचे भी प्लस हो जाए, ठीक है। जैसे आपने उधार माल खरीदा तो स्टॉक भी प्लस होगा और ये भी प्लस होगा, तो यहां क्या चेंज होगा, यहां सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। यहां पे हमें कैसे देखना है, ज्यादा किधर है, रेशो में ज्यादा ऊपर है डेबिट में, तो यानी इसका मतलब ये इंप्रूव होगा। अगर यही चीज मैं कहता कि थ्री बाय फोर है, यहां भी प्लस यहां भी प्लस, ज्यादा कहां है, तो रेशो डिक्रीज हो जाता। यानी आपको पता है जहां पे ज्यादा फर्क, अगर डिनोमिनेटर में ज्यादा फर्क पड़ता है तो रेशो कम होता है, अगर हमारा ऊपर कम ज्यादा फर्क पड़ता है तो रेशो क्या होता है, इंप्रूव। तो ये दो केसेस मैंने किसके बताए जब रेशो क्या होगा आपका, इंप्रूव। ऊपर भी प्लस है नीचे भी प्लस है, रेशो इंप्रूव होगा। ज्यादा डिजिट कहाँ है यहाँ पे, इस तरीके से, और यहाँ पे क्या है आपका, एक ही साइड प्लस हुआ और वो भी कहाँ प्लस हुआ आपका, सिर्फ ऊपर प्लस हुआ, तो वहां पे क्या हो जाएगा हमारा इंप्रूव। और देखो एग्जाम्पल, मान लो मैंने बोला <coughs> थ्री बाय, हम लेते हैं टू थ्री बाय, अब माइनस प्लस प्लस का देख लिया आपने, अब माइनस का देखते हैं हम। माइनस में मैंने लिया थ्री बाय फोर, ठीक है, थ्री बाय, यहां भी माइनस किया यहां भी माइनस किया, अब इससे क्या फर्क पड़ेगा, चलो एग्जाम्पल लेते हैं। थ्री बाय फोर की जगह पे मैं ले लेता हूं हंड्रेड डिवाइडेड बाय टू हंड्रेड, ठीक है, दोनों साइड बीस बीस माइनस करें, अभी रेशो क्या है वन इस टू, तो या दोनों साइड पचास पचास माइनस करके देखें क्या रिजल्ट आता है। अगर यहां भी पचास माइनस करूं यहां भी पचास माइनस करूं तो रिजल्ट फिफ्टी बाय वन फिफ्टी, ratio क्या आ गया। अब बताओ बड़ा कौन सा है। अगर मैं दोनों साइड माइनस कर रहा हूं तो मेरे रेशो पे क्या फर्क पड़ा, कम हो गया ज्यादा हो गया, कम हो गया ना, क्योंकि वन बाई थ्री करोगे तो पॉइंट में कुछ और आएगा, और वन बाई टू कितना होता है पॉइंट फाइव, और वन बाई थ्री कितना होता है पॉइंट थ्री, ठीक है। यानी अगर डिनोमिनेटर में ज्यादा है, देखो डिनोमिनेटर में मैंने बोला जहां ज्यादा होगा वहां फर्क सबसे ज्यादा पड़ने वाला है, तो डिनोमिनेटर में ज्यादा है, फर्क कहां पड़ेगा, यहाँ पे नीचे की साइड में, और नीचे जब ज्यादा फर्क पड़ेगा तो रेशो तो बढ़ेगा। इस केस में भी रेशो क्या होगा, यहां पे ज्यादा कहां पे है, ऊपर है, तो फर्क कहां पड़ेगा ज्यादा? अगर ऊपर ज्यादा स्पीड में आपका प्लस हो रहा है तो रेशो क्या होगा? यहां पे देखो आपका एक ही साइड इंपैक्ट आ रहा है तो रेशो क्या होगा? समझ में आया क्या? ये आपको वो क्वेश्चन देगा, आपको सिर्फ कोई भी, मैं two is to one, three to one, X Y Z कोई भी एग्जांपल लेके आप वहां पे समझ सकते हो। चलो अब मैं आपको बताता हूं, यहाँ पे आपका सपोज करो डिक्रीज का मैं एग्जांपल लेता हूं, मान लेते हैं टू बाय वन, सिर्फ यहां पे प्लस हो गया आपका, कोई भी पॉइंट प्लस होता है यहाँ पे। सर सिर्फ यहाँ पे क्या प्लस हो सकता है हमारा? हो सकता है मैंने क्या करा, <laughs> आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट का पेमेंट तो नहीं होता ना, बैंक वालों को लोन लिया उसको ब्याज नहीं दे रहा तो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट बढ़ेगा, तो सिर्फ कहां प्लस होगा? लाइबिलिटी में, एसेट से कोई लेना देना नहीं है। अब बताओ प्लस कहां हो रहा है? ये नीचे हो रहा है, तो इसमें रेशो क्या होगा? डिक्रीज होगा, ठीक है। अब एक।